नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। सभी को राधे राधे, जय श्री जय श्री श्याम। और उम्मीद है कि बेहतरीन तैयारी दोस्तों इस समय आपकी चल रही होगी। समय बहुत कम है और इसी बीच दोस्तों हमें एक प्रॉपर तरीके से तैयारी को मेंटेन करके चलना है, जिससे कि हमारा सेलेक्शन, हमने बहुत कुछ पढ़ रखा है, हमें बहुत कुछ याद है, बहुत कुछ याद नहीं है, लेकिन इस समय हमें एक शेड्यूल के तहत दोस्तों कार्यक्रम को व्यवस्थित करना होगा, जिससे कि हम जो बचा समय है उसके अंदर बहुत अच्छा कर पाएँ और एग्जाम में हम जब बैठे तो हमारे ऊपर किसी प्रकार का प्रेशर, लाइक सिलेबस कंप्लीट नहीं हो पाया, वो टॉपिक रह गया, वो अच्छे से नहीं पढ़ा, उसके क्वेश्चन नहीं लगाए, इस प्रकार की बहुत सी चीज़ें आपके दिमाग में चलती हैं, जिससे क्या है नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है और एग्जाम हम अच्छा स्कोर नहीं कर पाते। इसी बीच लगातार आपकी डिमांड भी थी और ये देखते हुए कम समय में, क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है, आता है बहुत ज़्यादा सिलेबस है, लेकिन सिलेबस ज़्यादा है तो हमारी रणनीति भी कुछ इस प्रकार से होनी चाहिए कि हम इसको कवर अप कर पाए। आप सभी जानते हैं आज तारीख है आठ तारीख, आठ फरवरी है और पच्चीस फरवरी को आपको पेपर होना है और आपको चौबीस फरवरी तक दोस्तों पढ़ना होगा लगातार, तब जाके हम सिलेक्ट हो पाएंगे। अब ये हम ये नहीं कह सकते कि हमें आराम की ज़रूरत है, अब हम ये नहीं बोल सकते कि हम आराम से बढ़ेंगे, अब अपनी गाड़ी की रफ्तार को तेज़ करना, तो टाइम टेबल भी कल दोस्तों, अब पहले गाड़ी हम साठ की स्पीड से चला रहे थे, लेकिन अब इस गाड़ी को हम अस्सी से नब्बे स्पीड पर लेके जाएंगे, क्योंकि साठ की स्पीड से चलाते हुए काफ़ी समय, बहुत सी चीज़ें हमें पता है, बहुत सी चीज़ें याद भी, लेकिन अभी इस स्पीड को हम कर सकते हैं क्यों और क्यों, क्योंकि लगातार हम इसकी, तो आज इसी वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस इन जो आपके पंद्रह से सोलह दिन जो बचे हैं आपके, किस प्रकार से आप टाइम टेबल को मैनेज करने को, बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको टाइम मैनेजमेंट करने में बड़ी समस्या आती है। आज एक टॉपिक पढ़ लिया, दूसरा कल दो पढ़ेंगे, एक दिन एक पढ़ा, एक दिन तीन पढ़े, इस प्रकार से सिलेबस को भी कवर नहीं कर पाते हैं और आनन फानन में कभी प्रश्न लगा लिए, कभी थ्योरी पढ़ ली, कभी हिंदी पढ़ लिया, कभी वो पढ़ लिया, तो इस प्रकार से एक सिलेबस को व्यवस्थित रूप से कवर नहीं कर पाते हैं और एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन, कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट। जब आपका सिलेबस अच्छा होता है, जब आपका रिविजन अच्छा होता है, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी दोस्तों अच्छा होता है, जिसके वजह से दोस्तों पेपर में आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो आज इसी मुद्दे पे दोस्तों मैं SK NAYAK आप सभी से बात करूंगा कि अंतिम जो पंद्रह दिन आपके शेष, उसके अंदर हमारा जो एक टाइम टेबल होना चाहिए वो मैं आपको बना के दे रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक, जिसमें हमें कैसे पढ़ना होगा ये पूरी बातें हम करेंगे। वैसे तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट जो जिन्होंने टाइम टेबल को बना लेकिन लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट ऐसे हैं, लगातार डिमांड भी आ रही थी कि हम किस तरह से इस टाइम टेबल को व्यवस्थित करें।
दोस्तों ये वीडियो काफ़ी आपके लिए रामबाण सिद्ध होगा। तो सबसे पहले तो आप जुड़ रहे हो हमारे साथ, सेशन को शेयर कर देना जिससे कि और तक पहुंच पाए, इसका फायदा सभी स्टूडेंट ले पाए, और लाइक कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो तो दोस्तों करना आप जिम्मेदारी है, ठीक है। और ऐसे भी स्टूडेंट हैं अंतिम समय में आप लगातार जुड़े रहना, क्योंकि अंतिम समय में मैं उन स्टूडेंट की बात करूंगा जो कह रहे कि सर हमने इसी महीने तैयारी की थी, अब पंद्रह से बीस दिन हुए हैं, अब तक हमारा सिलेबस भी थ्योरी में नहीं हुआ, एमसीक्यूज भी नहीं हुई, हम क्या करें क्या ना करें। तो वो चाहते हैं कि वो भी इसके अंदर अपनी भागीदारी दें और एक अच्छा प्रदर्शन करें। उसके लिए भी दोस्तों कुछ चीज़ मैं अंतिम समय में आपको बताऊंगा, इसलिए पूरे वीडियो में दोस्तों बने रहना है, चीज़ों को बारीकी से समझना है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों, तैयार है सभी? देखिए मैंने टाइम टेबल बड़े अच्छे से मैनेज दोस्तों कर दिया, आप देख सकते हैं पूरा अपने पूरी मेहनत मेरे को लगी कि क्या क्या कहाँ अपने को चीज़ें चाहिए, ठीक है। देखो अब तो जोर लगाना ही पड़ेगा, अब चीज छोटा टॉपिक है बड़ा पढ़ना सारा पड़ेगा। हम ऐसे पढ़े कि सिलेबस भी हो जाए। देखो दोस्तों हमारा सबसे पहले आठ तारीख और आज से स्टार्ट कर दे भी, आज से स्टार्ट कर दे, और रोजाना हमारे पास दस से बारह घंटे होने चाहिए पढ़ाई के, पाँच छः घंटे से काम नहीं चलेगा। और वो टाइम कैसे निकलेगा? कई कहते हैं सर हम दस से बारह घंटे कैसे निकालें, हम घर पे हैं पढ़ रहे फिर भी नहीं निकल पा रहे। तो वो भी मैंने अंतिम समय के अंदर आप देखोगे तो वो मैंने टाइम भी आपको बताया कितने बजे उठना है, कितने बजे सोना है, कितने बजे पढ़ना है, ये भी मैंने एक टाइम आपको सेट करके दिया हुआ है जो कि मैं आज डिस्कस करूंगा। तो इसलिए लगातार दोस्तों बने रहना है। चलिए बात करते हैं। देखो अगर हम आठ तारीख से बात करें, ठीक है, आठ तारीख आपको इसी टाइम टेबल से अगर आप चलते हो तो आपका सिलेबस भी हो जाएगा बहुत अच्छे तरीके से, आप प्रश्न भी लगा पाओगे, साथ साथ में आप अच्छा स्कोर कर पाओगे। देखिए आप देख सकते हैं पहले आपका भूगोल का टॉपिक है। भूगोल में सबसे पहले आपको यातायात के साधन, देखो ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, नो डाउट, उसका कोई इशू, आप समझ लें इस बात को। कि सबसे पहले यातायात के, मैं सिलेबस को नीचे से हमेशा कवर करके चलता हूं जिससे कि चीजें रहने जाए, ऊपर से आते हो तो आप सिलेबस बड़ा आसान होता है तो आप कवर करते हो। सबसे पहले आपको यातायात के साधन प्लस में पर्यटन, देखो यातायात के साधन प्लस में पर्यटन दोस्तों आपको पढ़ना है, ठीक है। अब अच्छे से पढ़ना है, ऐसे नहीं पढ़ना कि प्रश्न लगा ना, स्टोरी पढ़नी है भैया, क्योंकि लगातार आप पढ़ते आ रहे तो अब आपको रिवीजन करना है तो आपको जोर नहीं आएगा। मान के चलो इसमें कोई बीस लाइन है तो आप लगातार बीस लाइन को पढ़ रहे हो, अब रिवीजन करोगे तो पंद्रह लाइन तो आपकी बहुत अच्छे से आपको याद भी होगी, पढ़ी भी होगी, सुनी भी होगी, देखी भी होगी, लेकिन वो पांच लाइनें जो है जो भूल रहे हो, जो याद नहीं है, वो अब उस पर ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो यातायात के साधन प्लस में पर्यटन को अच्छे से कवर करके चलना है, अच्छे से पढ़ना है, टू द पॉइंट, ठीक है। अब भी उसके बाद कला संस्कृति के ऊपर चलोगे तो दोस्तों, आपको कला संस्कृति पे चलोगे तो उसमें एक टॉपिक आता है मेले त्योहार, जो कि एक बड़ा टॉपिक है, इसको डेप्थ में पढ़ना है, मेले त्योहार के पक्का है, ठीक।
आपका इतिहास के अंदर आपको एकीकरण को उठाना है, इतिहास में आपको एकीकरण को दोस्तों उठाना है। और अदर में मैंने क्या लिखा, अदर में देखो आपका प्रतीक चिन्ह, आपका प्रतीक चिन्ह है, आपका नवाचार, आपका सब्जेक्ट। देखो जो सिलेबस रहेगा उसमें जीके 50 नंबर का, 80 नंबर का वो मैंने डिवाइड किया, प्लस में इनके साथ साथ आपका जो भी, क्योंकि हर का अलग सब्जेक्ट है तो मैं उसके हिसाब से टॉपिक नहीं बता सकता क्योंकि बहुत बड़ा हो जाता। साइंस मैथ के तो साइंस मैथ के अलग से, हिंदी के हैं, इंग्लिश के हैं, वो अपना सब्जेक्ट में टॉपिक को बांट लें। रोजाना सब्जेक्ट को साथ रोजाना लेके चलना है। सब्जेक्ट के एक टॉपिक, दो टॉपिक, तीन टॉपिक, वो आप अपने हिसाब से देखो क्योंकि आपको अपने सब्जेक्ट में महारत हासिल, ठीक है। तो सब्जेक्ट को साथ लेके चलना है, ठीक है। प्लस में देखो प्रतीक चिन्ह है नवाचार। नवाचार का मतलब दोस्तों जो कि शैक्षिक प्रदर्शन का सबसे पहली लाइन में शैक्षिक नवाचार, उसको पढ़ना है। समझ में आ गया? देखो यातायात के साधन, पर्यटन, मेले, त्योहार, एकीकरण, प्रतीक चिन्ह, नवाचार, सभी। अब इनको 10 से 12 घंटे, वो टाइम भी बताऊंगा 10 से 12 घंटे कैसे निकालो, वो टाइम भी मैं आपको बताऊंगा। इसको बहुत अच्छे से लेकर चलना है। नेक्स्ट टाइम टेबल क्या रहेगा, 9 तारीख का देखो, 9 तारीख के अंदर आपका जो भूगोल है उसमें आपको मृदा, मिट्टी एक छोटा टॉपिक है, प्लस में खनिज को भी साथ लेके चलना, जिससे मृदा और खनिज को थोड़ी चीजें सिमिलर देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ध्यान करना मृदा और खनिज दोनों साथ पढ़ने हैं। कला संस्कृति के अंदर आपको लोक देवता पढ़ना है पूरा, जिसमें लोक देवता और लोक देवी दोनों की दोनों है, ठीक है। आपका हिस्ट्री जिसमें प्रजामंडल, प्रजामंडल को भी अच्छे से लेकर चलना क्योंकि बड़ा टॉपिक है इसलिए मैंने एक एक रखा है, ठीक है। और उसके बाद में अदर जो सब्जेक्ट रहता है उसमें आपको अनुसंधान केंद्र, शिक्षा नीति 2020, अनुसंधान केंद्र छोटा सा है, एक पेज का है, शिक्षा नीति भी 2 पेज की है, ठीक है, ध्यान करना। और प्लस में सब्जेक्ट को साथ लेके चलना ही चलना है, ठीक है। नेक्स्ट देखें, उसके बाद में भूगोल में आपको सिर्फ अपवाह तंत्र के अंदर झीलों को डिस्कस करना है एक बार के लिए। झीलें 2 से 3 पेज की है, 2 ही पेज की, झील को अच्छे से डिस्कस करना है। प्लस में दोस्तों इसके साथ एक अच्छा टॉपिक ऊर्जा, इसको डिस्कस करना है। किसको करना है? ऊर्जा को। देन उसके बाद कला संस्कृति के अंदर आपको चित्रकला और हस्तकला दोनों को साथ करना है, दोनों को सिर्फ हस्तकला का 2-3 पेज का टॉपिक ज्यादा बड़ा नहीं है, 3-4 हस्तकला है, चित्रकला है बड़ा टॉपिक, हस्तकला छोटा है, तो दोनों को साथ आपको करना है इसमें बहुत अच्छे से। प्लस में दोस्तों चौहान वंश को पूरा करना है, चौहान में रणथंभौर है, जालोर है और पूरा, ठीक है, ये पूरा कवर करना है आपको। उसमें अदर सब्जेक्ट में देखेंगे तो REET आरटी 2009, आरटीई 2009 पढ़नी है, प्लस में आपको फ्लेक्सिब योजना पढ़नी है। अब आरटी 2009 के अंदर सिर्फ बत्तीस, तीस बत्तीस साइड आपकी धाराएं हैं, फ्लेक्सी योजना मैंने बता रखा 10 मिनट में, फिर भी आपको अच्छे से कवर करना है और सब्जेक्ट को साथ लेके चलना ही चलना है। ये बात आगे समझ में। चलिए उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर आपका नेक्स्ट 11 तारीख को पूरा अपवाह तंत्र, मतलब झीलों को छोड़ दें, झीलों को हो सकता है रिवाइज कर लेना, अपवाह तंत्र का मतलब नदियां पूरा, क्योंकि नदियां एक बड़ा टॉपिक है। प्लस में नदियों के साथ साथ जो सिंचाई परियोजनाएं है ना, प्लस में सिंचाई परियोजनाएं, मैं लिख दूं यहाँ पर सिंचाई परियोजनाएं, ठीक है, इसको भी परियोजना, इसको भी साथ लेके चलना है। इसलिए मैंने क्या किया, मैंने झीलों को पहले करवा दिया, जिससे कि बड़ा टॉपिक ना हो, ज्यादा बड़ा। तो अपवाह तंत्र प्लस में सिंचाई परियोजना, जिसमें बांध भी आ गई, नहरें भी आ गई, सारा कवर करना है। कला संस्कृति में आपको लोक नृत्य और वाद्य यंत्र, देखो लोक नृत्य करोगे, नृत्य कब करते हैं, जब हम ढोल बजाते हैं, है ना, तो ये यानी यंत्र की प्रयोग, तो यहां से पता भी लग जाए कौन सा नृत्य कौन सा वाद्य यंत्र यूज किया जाता है। तो लोक नृत्य को पढ़े और वाद्य यंत्र को पढ़े, और दोनों सिमिलर टॉपिक है तो दोनों एक साथ कवर दोस्तों हो जाएंगे एक साथ, ठीक है। आई होप कि आपको पसंद आएगा ये पूरा। उसके बाद मेवाड़ का इतिहास, पूरा मेवाड़ कवर करना है, एक दिन पूरा मेवाड़ करना है। अदर सब्जेक्ट में क्या करना है आपको, जैसे पीछे हमने आरटी 2009, अब 2011 और जन कल्याणकारी योजनाओं के साथ साथ सब्जेक्ट को तो पैरेलल लेके चलना ही चलना है, रोजाना के रोजाना, ठीक है। उसके बाद में देखेंगे हम 12 तारीख का जो कार्यक्रम भौगोलिक स्वरूप प्लस में फसल, भौगोलिक स्वरूप छोटा सा ज्यादा बड़ा नहीं है, फसल को अच्छे से डेप्थ में समझना है। फिर कला संस्कृति में आपको संत संप्रदाय और वस्त्र आभूषण, इनको अब वस्त्र आभूषण में समझने की बात नहीं, रट्टा मारने वाली बात है, वस्त्र कौन कौन से पहने जाते हैं ये आपको करना है, ठीक अच्छे से। इतिहास के अंदर आपको मारवाड़ को पढ़ना है, इतिहास में आपको मारवाड़ को साथ में पढ़ना है पूरा, और अदर में खिलाड़ी जो कि 50 नंबर के जीके में आता है, प्लस में आपको सब्जेक्ट लेके चलना है, प्लस में सब्जेक्ट लेके चलना है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे आपका भूगोल में वन्य जीव अभ्यारण्य पूरा कवर करना है। कला संस्कृति के अंदर लोक संगीत प्लस में लोक नाट्य, वे गाना गाएंगे उसके साथ लोक नाट्य रम्मत होगी, आपके ख्याल होगी है, तो संगीत और नाट्य दोनों एक साथ कवर करने हैं। और इतिहास में फिर आपका गुर्जर प्रतिहार आपको कवर करना है। एक प्रश्न पक्का दोस्तों गुर्जर प्रतिहार से पूछा जाएगा, निश्चित रूप से आप ध्यान कर लें। उसके बाद में आपके अदर सब्जेक्ट में विद्यालय प्रबंधन समिति और प्लस में सब्जेक्ट, जहां पर बड़े टॉपिक है वहां पर मैंने कुछ आसान भी डाले हैं, जहां आसान है वहां कुछ बड़े टॉपिक भी हैं, तो एक पैटर्न के हिसाब से मैंने बनाया। और 10 से 11 घंटे चाहिए इस सिलेबस को रोजाना कवर करने के लिए, वो मैं निकाल के दूंगा आपको, ठीक है, उसको मैनेज करके चलना है। देखो 14 तारीख को भूगोल में आपको केवल जनसंख्या को डिस्कस करना है, कला संस्कृति में आपको बोलियों को डिस्कस करना है, इतिहास में आपको सभ्यताएं कवर करनी है, और अदर में सिर्फ आपको उस दिन सब्जेक्ट पे फोकस करना है। मैंने सिलेबस को कहीं जगह कम भी कर रखा है, कहीं जगह ज्यादा कर रखा है, क्योंकि वो मैनेज किया मैंने। यहाँ पर देखेंगे जनसंख्या को कवर करना है, बोलिए छोटा सा है, सभ्यताओं को कवर करना पूरा, और प्लस में सब्जेक्ट पे इस दिन ज्यादा, जहां एक टॉपिक कर रहे डेली वहां 2 से 3 टॉपिक उस दिन करने हैं इस तारीख को, ठीक है। चलिए अगर 15 तारीख की बात करें तो भूगोल में आपको उद्योग करना है, कला संस्कृति में आपको राजस्थान की प्रमुख कृतियां, और इतिहास में आपको किसान आंदोलन के साथ साथ में जनजाति आंदोलन प्लस में सब्जेक्ट को कवर करना है। इसमें अदर के अंदर आपका सब्जेक्ट आ गया, अदर में आपका सब्जेक्ट दोस्तों आ गया है, ठीक है।
नेक्स्ट देखेंगे भूगोल में आपको जलवायु प्लस में मानसून तंत्र को कंप्लीट करना है, कला संस्कृति में सांस्कृतिक परंपरा है और इतिहास में उस दिन केवल अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति और उसी दिन केवल अदर के अंदर अपने को सब्जेक्ट पे फिर फोकस करना है। मैंने कुछ इस प्रकार से मैनेज किया कि अंतिम में अभी आपके दिमाग में चल रहा होगा सर करंट नहीं आया है, करंट नहीं आया है, शिक्षा मनोविज्ञान नहीं, ये बातें दिमाग अभी देखना सब कुछ आ जाएगा जो मैंने मैनेज किया है, क्योंकि एक साथ सारा करवा देंगे तो याद नहीं होगा। अब देखिए आ गया जिसकी बात करें फिर अट्ठारह तारीख को देखो, अट्ठारह तारीख को और उन्नीस तारीख को ऑलमोस्ट लगभग पीछे जीके जितना बताया वो कवर हो चुका है। देखो अट्ठारह तारीख को और उन्नीस तारीख को दो दिन स्पेशली आपको पूरी मेहनत करनी, दो दिन में चौबीस घंटे और दस दस निकालें तो बीस घंटे होते हैं। सुनना मेरी बात को, उस दिन पूरा करंट को कवर करना है, जितना हो सके मैक्सिमम छह महीने का पढ़े भी आप, फायदा रहेगा। करंट पढ़ना है उस दिन, राजनीतिक व्यवस्था को पढ़ना है और प्लस में दोस्तों मैं कहूंगा उस दिन आप एमसीक्यू लगा लें तो बेटर रहेगा, क्योंकि थ्योरी कंप्लीट करना एक अलग वे है, क्योंकि बहुत बड़ा है, दो से तीन प्रश्न आएंगे, पुराने पेपर में जितने भी एमसीक्यू पूछे गए हैं वो कर लें तो अच्छा रहेगा। कंप्यूटर को भी निस्ते नाबूद करना दो दिन के अंदर, दो दिन में देखो पढ़ना तो पड़ेगा। इस दिन देखो ना तो आपको इतिहास पढ़ना है, न कला संस्कृति पढ़नी है, न कोई आपका सब्जेक्ट पढ़ना है। इस दिन आपको करंट पे फोकस करना है, क्योंकि करंट नजदीक में पढ़ेंगे तो ज्यादा याद रहेगा, राजनीति को नजदीक में पढ़े ज्यादा याद रहेगा। रटना, रट्टा मारना है, कंप्यूटर में रट्टा मारना है, प्रसिद्ध नगर और स्थल, ये भी एक टॉपिक इसमें आप कर लेंगे। तो दो दिन का कार्यक्रम, इस पे पूरी जान लगा देनी है, ठीक है। अभी आप देखेंगे एक दिन और, फिर बीस तारीख को, बीस तारीख को और इक्कीस तारीख को, बीस तारीख को और इक्कीस तारीख को मनोविज्ञान, पूरा मनोविज्ञान को छान मारना है, मनोविज्ञान को पढ़ना है। देखो ताजा पढ़ेंगे ताजा याद रहेगा, मैं तो सीधा कहता हूँ हर एक सब्जेक्ट की एक खामियां और अच्छाइयां होती है, तो मनोविज्ञान को शुरू से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है आपको। एक बीस तारीख और इक्कीस तारीख को पूरा छान मारो, अच्छे से पढ़ लो, प्लस में प्रश्न भी लगा लो, ताजा पढ़ोगे ताजा याद रहेगा। करंट भी इस दिन और पढ़ना है, करंट को भी इस दिन देखो तीन दिन करंट हो गए, अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, चार दिन करंट, चार दिन में तो करंट यार छह महीने का राम को दिखे। और उसी दिन सब्जेक्ट को भी पूरा जोर लगाना है। इक्कीस बाईस को सब्जेक्ट, इक्कीस तारीख है, अभी बाईस तेईस बाकी है, चौबीस बाकी है, अभी सब्जेक्ट फोकस करना है। तो यहां तक देखेंगे इक्कीस तारीख तक दोस्तों आपका काम हो गया पक्के में। कैसे? पूरा सिलेबस मैंने डिवाइड कर दिया, वो पूरा कवर हुआ है इसके। समझ में आ गया आपकी बात। अब देखते हैं कि सर अब क्या करें, अब तारीख बचती है बाईस और तेईस और चौबीस, दिन बचते तीन, और तीन दिनों में कुछ ऐसा किया जाए जिससे कि पूरा सिलेबस कवर हो जाए, पूरा सिलेबस कवर हो जाए और मजा भी आ जाए और पता भी लग जाए कि क्या रह गया और क्या नहीं रहा। चलो इस बात पे देखते आगे, मैंने लिख दिया पूरा। तेईस तारीख को, सॉरी बाईस तारीख को, तेईस तारीख को, चौबीस तारीख को।
क्योंकि 25 को पेपर है, 24 को नहीं भाग जाओगे आप। समझ में आ रही है आपकी बात? जीके के अंदर आपको किसी प्रकार की थ्योरी नहीं पढ़नी, ओनली एमसीक्यू करनी है। 3 दिन तक लगातार 22, 23, 24 एमसीक्यू ओनली ऑल टॉपिक्स, ज्योग्राफी है, कला संस्कृति है, इतिहास है, सारा जितना जीके आपका 50 का चाहिए 80 नंबर का, सभी का क्या लगाना है, प्रश्न लगाने हैं लगातार 3 दिन तक। देखो लगातार प्रश्न लगाने, साथ में इन 3 दिनों में जो काम करना है वो आपके सब्जेक्ट पे काम करना है। सब्जेक्ट पे कैसे काम करोगे? जैसे मैथ साइंस के स्टूडेंट कि कुछ मैथ में टॉपिक कुछ आपको आते हैं, 10 टॉपिक मान लेते हैं, उसमें 7 टॉपिक आपको आते हैं भी हम कर सकते हैं। सर 3 टॉपिक कठिन हमें समझने, तो उस 7 को तो नॉर्मल वे में समझे इन 3 दिनों में, और 3 टॉपिक को अच्छे से डेप्थ में दोबारा समझिए। तो आप वीडियो देख सकते हैं तो वीडियो जरूर देखें, क्योंकि समझना मेरे भाई, समझना तो देख सकते हैं। 10 घंटे आपके दिन में, 10 घंटे में 5 घंटे तो इसको देना है, 5 घंटे, और 5 घंटे आपको सब्जेक्ट को देना है उस दिन, जान लगा देनी। अब तो देखो होने के लिए कुछ नहीं हमारे पास, पाने के लिए बहुत बड़ी चीज है। इस वे से आपको तैयारी करनी है, पूरा सब्जेक्ट को छान मारना है थ्योरी के साथ में। सब्जेक्ट के प्रश्न लगा सकते हो, लेकिन आपको थ्योरी ज्यादा करोगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि नजदीक के अंदर सब्जेक्ट मेन करेगा रोल। यहाँ पर जीके का हमने थ्योरी पढ़ा, प्लस में प्रश्न लगा सकते हो तो लगा लेना, साथ साथ समय मिलता है तो, और प्लस में 3 दिन तक तो प्रश्न ही प्रश्न लगाने हैं, लगातार प्रश्न लगाने हैं सभी सब्जेक्ट के, जिससे कि 3 दिनों में पूरे क्वेश्चन हो जाए सभी टॉपिक्स के। अब आप पे डिपेंड है कि कितनी जल्दी लगाते हो। अब आप बैठ गए कि यार एक ही पेज हो, नहीं, जहां 10 पेज देने पड़ते हैं वहां 50 पढ़ने पड़ेंगे मेरे भाई, क्योंकि जितनी चीज बार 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 पढ़ोगे ना उतनी चीजें याद रहती जाएंगी। ध्यान कर लेना इस बात को। 22, 23, 24 को सब्जेक्ट पे कवर करना है और पूरा सब्जेक्ट छान मारना है, और 24 तक कार्यक्रम हो जाएगा खत्म, और 25 को आपका तिलक निकाला जाएगा एग्जाम के अंदर। समझ में आ गई बात? ये था मेरे अकॉर्डिंग, मेरे अनुभव के आधार पर। अगर इस प्रकार से करते हो तो सिलेबस भी होगा, प्रश्न भी लगाए जाएंगे और तैयारी भी बेहतरीन दोस्त हो जाएगी। लेकिन इसमें एक जोर आएगा, आपको जोर आएगा, क्योंकि देखो काम कठिन है लेकिन असंभव नहीं है। काम कठिन है, असंभव नहीं है। पूरी दुनियादारी को भूल जाओ, 15 दिन है भूल जाओ कौन दोस्त है, फलाने को फोन करना है, उसका मैसेज का रिप्लाई करना है, अरे भाई 15 दिन बाद कर देना, वो वहीं मिलेगा आपको, वो वहीं मिलेगा। नाराज होगा तो हो जाएगा, उसको मनाने के चक्कर में फिर जिंदगी भर नाराज होना पड़ेगा, ये आप सोच लेना। तो 15 दिन है, आप दूर हो जाएं सभी से, अकेले रहें और अपनी किताबों के साथ रहें। किताब ही आपको सफलता की मंजिल तक दोस्तों पहुंचाएंगे, दोस्त वोस्त नहीं पहुंचाने, ये यही मिल जाएंगे, 6 महीने बाद मिलो तो यही पड़े मिलेंगे, ठीक है ना। अब आता है सर ये तो ठीक है हम कवर कर लेंगे, सर अब टाइम मैनेजमेंट 10 से 11 घंटे कैसे निकालें? अब समय ऐसा है आप काम कर रहे हो तो छुट्टी ले, स्कूल जा रहे तो छुट्टी ले, 10 से 15 दिन में आप भूखे नहीं मरने वाले, इतना घर वाले आपका कर देंगे। हम समझते हैं मजबूरी है, लेकिन मजबूरियों को भी एक तरफ रखा जाता है। जब लाइफ की बात आती है, जीवन की बात आती है, तो उसे अगर जीताना है संघर्ष करना ही पड़ेगा, संघर्ष करना ही पड़ेगा। अगर ना हो संघर्ष जीवन में तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। तो भैया अब पंद्रह दिन आग लगनी चाहिए आपके सीने में। अगर आग नहीं लगी और आपने बुझा ली ना तो बैठ जाओ, छोड़ दो किताबों को, ध्यान कर लेना। बट ये आग जलनी चाहिए पच्चीस तारीख तक, जब तक एग्जाम नहीं हो। और उसका टाइम टेबल भी मैंने बना दिया है, ये आपके सामने। तो मैंने सारी सुविधाएं आपके लिए कर, निश्चित रूप से आप कामयाब होगे। रोजाना दस से ग्यारह घंटे कैसे पढ़ोगे? समय मैंने बोल दिया, काम कर रहे तो छोड़ो एक बार, दस से पंद्रह दिन में कोई कुछ यहाँ नुकसान नहीं होने वाला, कोई आपका बिजनेस नहीं चल। सुबह उठे, सुबह जितने बजे उठते हैं, ये रहा कार्यक्रम उठने का, आठ बजे से स्टार्ट हो जाओ। आठ, सर्दी कम हो गई है, मौसम बहुत अच्छा है, न सर्दी है न गर्मी, आराम से पढ़ सकते हो। आठ बजे से पढ़ना स्टार्ट करें, ग्यारह बजे तक पढ़े, तीन घंटा लगातार पढ़े। समझ में आ रही? मोबाइल दूर रखना मोबाइल को, मगर वरना तीन घंटे नहीं एक घंटा नहीं निकलेगा। अगर मोबाइल मोबाइल को स्विच ऑफ छोड़ देना, ठीक है। आठ घंटे से सॉरी आठ बजे से शुरू हो जाओ, सुबह ग्यारह बजे तक लगातार तीन घंटे पढ़ो। फिर ग्यारह बजे फ्री होकर एक घंटा आराम करो, जिससे कि आपकी न्यूरॉन है ना ये थोड़े आराम कर लें। एक घंटा आराम करके बारह बजे दोबारा बैठो और एक बजे तक पढ़ो, एक घंटा यहां से कवर करो। तो सुबह सुबह चार घंटे आपने पढ़ लिया। सुनना मेरी बात को, चार घंटे पढ़ लिया, चाहे वो महिला है चाहे वो पुरुष है, कोई भी है, एक्स वाई जेड, काम है तो छोड़ो उसको, एक बार पढ़ाई पे ध्यान दो। घर वालों को बोल दो कि भाई पंद्रह दिन है, आता जोड़ी कर लोगे, पंद्रह दिन है भाई, बाद में हम सारा काम कर लेंगे घर का, ठीक है। फिर दोपहर को स्टार्ट हो जाओ। अब नींद वाला टाइम भी नहीं है कि नींद आएगी, क्योंकि खाना कम खाना, अगर रोट खा लो दस पंद्रह और फिर को पढ़ेंगे, ऊपर से दही पी लिया, रोटी खा ली और फिर आराम से दो तीन गिलास पानी पी लिया, तो फिर को अब पढ़ेंगे, फिर नहीं पढ़ा जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद में दोपहर तीन बजे स्टार्ट हो तो तीन से चार और चार से पांच लगातार दो घंटे आपको पढ़ाई करनी है, लगातार दो घंटे। अब इस बीच क्या काम किया, देखो एक बजे तक पढ़े, एक बजे तक, एक बजे आप खाना खाओ, खाना खाने के बाद में जाओ रजाई में जाओ, सो जाओ आराम से, नींद ना आए तो धक्का ना करो, सो जाओ, आंख बंद करके पड़े रहो, आंखों को आराम तो मिलेगा, सो जाना, ठीक है ना। फिर उठ जाना, चाय पीना है, कोई भी जो पीना है, तीन बजे स्टार्ट हो जाओ, दो घंटे पढ़ना है। उसके बाद में फिर एक घंटा आराम करो, अपने न्यूरॉन को आराम देना है। फिर पांच से छह का आराम देके छह बजे तुरंत बैठो, बट टाइम के अकॉर्डिंग चलना है। ऐसा नहीं कि छह बजे बैठना है तो मैं साढ़े छह बैठ के ना, छह बजे बैठना तो छह बजे बैठना है, साढ़े छह बैठो तो वो टाइम मैनेजमेंट नहीं रहा फिर आपका। एक घंटा यहां से कवर करना है, तो फिर दोपहर के अंदर भी शाम तक आपने तीन घंटे यहां से कवर कर लिए। फिर रात का काम आता है शाम का। अब सात बजे के बाद में घर वालों को बोलो जल्दी खाना बनाए, जल्दी खाओ, सात से खाना खाओ, सात से आठ, आठ से नौ, दो घंटा खाना खाओ और पचाओ, इधर उधर घूमो, दो घंटे फ्री हैं आप, खाना खा के आप घूम सकते। तुरंत फिर अपने रूम में आ जाओ। लगातार कार्यक्रम नौ बजे से बैठ जाना है, नौ बजे से बैठते बैठते आपको दस बजे बजा जाना, नौ बजे ही बैठना है, नौ से एक बजे तक पढ़ना है, यानी चार घंटे पढ़ना है। इस बीच पांच पांच मिनट का ब्रेक बीच में ले सकते हो, है ना।
तो आप देखेंगे चार घंटे यहाँ से निकले तो तीन और एक चार, चार और चार आठ और दो दस और ग्यारह, ये लो ग्यारह घंटे। बताओ ग्यारह घंटे आए कि नहीं? मैंने तो निकाल के दे दिए, वो भी आराम से, बीच में आराम भी किया, खाना भी खाया, नहाए भी, लेकिन दोस्त से फोन में बात नहीं होगी भैया, वो टाइम मैंने नहीं बनाया, उससे जरूरी बात करना, नाराज हो जाएगा। अब नाराज होगा तो होगा, वरना फिर नीट रीट नाराज हो जाएगी ना, फिर भागते रहना इधर उधर। अब नींद पूरी करना बहुत जरूरी है, न्यूरॉन्स को नींद चाहिए, जितने रिफ्रेश होंगे। देखो एक बजे तक पढ़ना है, एक बजे पढ़ोगे तो उसके बाद में सोने जाओगे तो आधे घंटा लग जाएगी। एक से सात बजे तक, सुबह सात बजे तक सो आराम से। अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो सुबह उठकर, कोई दिक्कत नहीं, ये तो मैंने टाइम बताया है। सात बजे मतलब छह घंटे नींद हो रही है कवर, यहाँ पर छह घंटे नींद हो रही है, दिन में एक दो घंटा और सोओगे तो टाइम है, तो सात एक घंटा नींद सो रहे हो तो सात घंटा तो बहुत है। सात घंटा नींद आपने ली, न्यूरॉन्स आपके रिफ्रेश हो गए हैं, प्लस में ग्यारह घंटे पढ़ाई भी आप कर रहे हो और प्लस में रिलैक्स भी आप कर रहे हो, खाना भी खा रहे हो, है ना। तो बताओ अब इससे अच्छा टाइम टेबल और क्या हो सकता है। अब इसमें आप ग्यारह से पंद्रह घंटे करना चाहते हो तो वो आपकी जिम्मेदारी, कर सकते हो, आप में हिम्मत होनी चाहिए। पढ़ने वाले तो चौबीस चौबीस घंटे भी पढ़ सकते हैं, लेकिन हिम्मत चाहिए उसके लिए, जिद और जुनून चाहिए। करेंगे तो करेंगे, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। अगर ये जुनून आपके साथ उन मांझी जैसा है, निश्चित रूप से रीट आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते और आप फतेह करके आओगे, ये मेरा वादा है आपसे। जिद और जुनून अपने अंदर, अपने अंदर दिल में आग लगनी चाहिए, दिल में आग लगनी चाहिए। पेपर को करे करने के लिए किसी और के लिए आग मत लगा लेना, फिर ना वो आग फिर राख बन जाओ उसमें आप, सीधी सी बात है, ठीक है। तो ये था एक कार्यक्रम, आई होप कि आपको पसंद आ गया होगा। अब कहोगे सर ये तो बात ठीक है, सिलेबस हम चलेंगे, लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट है कि सर हमें बताओ, हमने तो अभी दस पंद्रह दिन हुई स्टार्ट है, अभी हम जागे हैं, सोए हुए थे आराम से, अभी हम जागे, हमारे पत्थर पड़े अक्कल पे, अब अक्कल आई, हम पढ़ना चाहते हैं, उसके लिए कुछ नहीं हो सकता। सिर्फ हो सकता है तो प्रयास, और वो भी बेहतरीन तरीके से, लगातार प्रयास करो। हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो फिर नेक्स्ट एग्जाम अभी आएंगे और उनमें तैयारी करो। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा प्रयास करने के लिए हमने आप सभी के लिए निश्चित रूप से आप मैं बता देता हूं, देखो भाई, ठीक है, कहां गया, ये लीजिए भैया, इनको कवर कर लें। राजस्थान जीके की Test Series है, ये लें, जिन्होंने पंद्रह बीस दिन में कुछ करना है तो यहां से प्रश्न लगाएं, ढेरों प्रश्न है, एक एक टॉपिक के पचास पचास प्रश्न है, सत्तर सत्तर प्रश्न डाल रखे मैंने, महत्वपूर्ण सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी पचास पचास प्रश्न डाल रखे हैं टॉपिक के अकॉर्डिंग, लगाएं Test Series. इतिहास कला संस्कृति है, हिम्मत लगाओ लेवल फर्स्ट और सेकंड के लिए, ठीक है। उसके बाद देखेंगे कॉम्बो पैक भी मिल रहा है, मैथ साइंस के अलग से, तो साइंस मैथ की है, जीके की है, साइंस की है।
डूबते को तिनके का सहारे का काम ये निश्चित रूप से करेंगी। और वैसे जिन्होंने शुरू से ले रखी है उनके लिए तो रामबाण दोस्तों सिद्ध होगी, ये तो हमें पता है। लेकिन अभी आप तिनके का सहारा मांगते हो तो यही है भैया, यही है। मैं कह दूंगा थ्योरी कर लो तो नहीं कर पाओगे, मैं कह दूंगा प्रश्न लगा लो आपको समझ में नहीं आएगा, तो आप इनको ही बार बार लगाएंगे क्योंकि अटेम्प्ट री अटेम्प्ट है, बार बार लगा सकते हो, कितनी बार भी, हजार बार लगाओ, ऐप पे सुविधा है। तो कॉम्बो पैक आपके सामने है, अभी जा सकते हैं। मैथ साइंस का कोई है तो ये मैथ साइंस का तो ये Test Series लगा लेगा तो कहीं भागने की जरूरत नहीं, सारे प्रश्न आ जाएंगे। बहुत उम्दा प्रश्न दिए मैंने यहाँ पर, अलग से भी ले सकते हो। छठे से बार ये टाइम टेबल आपका कल वाला है ये, ठीक है। तो बताओ ये था, बस इतना कर सकते हैं। जिन्होंने 10 से 15 दिन में जागे हैं तो वो अब जागे हैं तो अब ये कर लो, आपका काम बन जाएगा बहुत अच्छे से, निश्चित रूप से आप अच्छा कर पाएंगे। वही मेहनत के ऊपर डिपेंड है, ले लिया पढ़े ही नहीं तो फिर कुछ नहीं होने वाला। अब आप ये मेरे को बताएं कि मैंने पूरा जो टाइम टेबल आपको बताया, जो प्रतिक्रिया मेरी रही आपके इस टाइम टेबल को लेकर कैसा रहा, क्या सही है? इसमें कुछ काट छांट करने तो आप अपने तरीके से कर सकते हैं, काट छांट अगर करनी तो आप अपने तरीके से करें, बाकी मेरे अनुभव के आधार पर इस तरह से आप पढ़ते हो तो सिलेबस भी कंप्लीट होगा, प्रश्न भी लगाए जाएंगे और कॉन्फिडेंस लेवल भी आसमान में होगा और आराम से आप पेपर को क्रैक कर पाएंगे, ठीक है। तो इसी बात पर लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आगामी बम्पर भर्तियां आ रही हैं और बम्पर भर्तियों के साथ बम्पर तरीके से तैयारी भी इस चैनल के माध्यम से दोस्तों करवाई जाएगी, ठीक है। जय हिंद, जय भारत और ढेरों शुभकामनाएं, बेस्ट विशेष हमारी आपको। लगातार आप प्रयास कर रहे हैं तो आपको इस बार सफलता निश्चित रूप से मिले, यही हमारी ऊपर वाले से दुआ है। चलिए इसी के साथ दोस्तों मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।